नमस्कार मित्रों वंदे मात्रम जय हिंद्ध हाई कोट डिवाइसो ना पेपर मा गणित ना पूछायला प्रश्णों नू गणित रिजिनिंग ना पूछायला प्रश्णों नू सॉलूशन स्टार्ट करिये तो मित्रों लेट स्टार्ट दो एजिस ओफ एन बी आर इन दर रेश्णों ओफ फाइव रेश्णों 6 एंड सम ओफ दिर एजिस इस 44 यह एलेके बन्येनी उम्मर नो सर्वाडों चुम्मालिश वर्ष छे तो वट विल बी दर रेश्णों ओफ दिर एजिस आफ्टर 12 यह तो मित्रों यहां पांच अने छनों सर्वाडों करिये तो 11 एलेके 11 एलेवन is not 11. In this sum, we can easily see the sum of their edges is 44. It means 11 unit is equal to 44 means 4 times. So, we can find the separately edges of A and B, the multiple of 4 with 5, 5 into 4, 20 and 6 into 4, 24. So, we can easily find the edges of B is 20 and A is 20 and edge of B is 24. Find the ratio of their edges after 12 years. So, after 12 years, A will become 20 plus 12, 20 plus 12, it means 32 and B is current is 24. After 12 years, he turns 36. चार वड़े शेदु डाडों, आट छोक बत्रिश, चार नौवा चत्रिश, तो 8 रेश्यो 9. तो मित्र जवाब आउशे, आठ जेम 9. बार वर्ष पशे नी त्यमनी उमन्यो गुणत तर आठ जेम 9. इन एलेक्शन बेट्वें तो कैंडिएट्स, 5 परसंटेज अब दर टोटल वर्ष पोल्ड वेर फांड तू बी इन्वेलिड पांच टका मत् इन्वेलिड थेरवामा आवेच्व। तो विनिंग कैंडिएट गोट 60 परसंटेज अब द वेलेड वर्ष एंड वांड वांड 3,800 वर्ष तो फांड टोटल नंबर अब द वर्ष पोल्ड तो छूटनी मां कूल थेलू मत्दान श्वध्वानू कि दू तो मित्रों अईयां एक बाबत खास ध्यानर मां राखवानी के विनर कैंडिडेट ने साइट टका मिला तो लूजर ने कितल्या मिला आशे 40 टका त तो ट्वेंटी टका थी आरशीत थाई तो ट्वेंटी परसंटेज इतले के अड़ त्री स्वा पेला से तो सवथी पेला हूं वेलिड़ वाट गनिश तो 3,800 इस एकल तो 20 परसंटेज तो नाव वी आर गुएंग तो फांड परसंटेज वेलिड़ वाट त्वेंटी 100, 5 इन्टु 0, 0, 0, 8 इन्टु 5, 40, 5 इन्टु 3, 15, प्लस 40, 19,000 तो वेलिड़ वाट केटला मिला? आजे वेलिड वाट वोगनिश हजार मिला इपंचानु टका है ज़ें तो आपंचानु टका बराबर वोगनिश हजार तो मित्रो टोटल वाट वोगनिश हजार सोटका है ज़ें तो टोटल नंबर ओफ वार्ट इस ट्वेंटी थाउजड हैंस थांसर इस ट्वेंटी थाउजड तो वीश अजार जवाब आउश है दो एवरेज ओप टू शीक्स टैनेंड के इस एट एंड एवरेज ओफ वन सेवन के एंड पी इस सेवन दो वेल्यू ओफ पी इस मित्रों यां बे प्रकारे तमने एवरेज आपी से बे छो दोस अने के नी एवरेज आठ से तो यहां उँड डेविएशन मेथडनों यूज करिश 8 यह माइनस 6 माइनस बे वत्ता बे अब यह भी अब यह डेविएशन 0 थिग्यों आयएम माइनस 6 से तो वत्ता चो करो तमित्रों के नी किमत 08 वत्ता चो 8 प्लस 6 तो k इस तुकल टू 14 k is equal to 14 now we have to start the process of finding P toh 1 7 k is equal to 14 and P the average of 1, 7, 14 and P is 7 we put the value of k is 14 toh ऐए शात ऐए एक minus 6, 7, 7, 0 7, plus 7 deviation plus 7, toh minus 6, toh minus 1 करू, toh deviation 0 थाए minus 6 ने minus 1 minus 7, plus 7 deviation 0 थाए एकले कि the value of P is 7 minus 1 is equal to 6 hence the answer is 6 next 40 percentage of a number is 21 less than 55 percentage of the number what smallest number should be added to the number to get a perfect square तो मित्रो see here is a 55 percentage and here is 40 difference difference between the percentage is 15 percentage तो we can say that 21 is equal to 15 percentage तो आज तो डाण पंचा पंचा पंडर, त्रण हत्ता एक्विस, विश्पंचा सो, साद्वी, चाओध, तो तो तो, the number is 140. but here we have to find the smallest number should be added to this number and this number turn into perfect square number. So, you know that 144 is a perfect square number, so we have to smallest number add is 4. Hence, the answer is 4. Two men can do a work in 5 days, whereas 5 women can do the same work in 3 days. So, this is a total work and this is also a total work. So, we can find the men and women efficiency ratio, we can find efficiency ratio of men and women. 5, 2, 10, 5, 3, 15, W, M divided by W, 15 by 10. So, efficiency ratio is 3 by 2. So, men's work is 3, W, 3, total work is 3, and the work is 3. So, this work is 3, and the work is 3, and the work is 3. So, this work is 3, and the work is 5, 2, 10, 10, 10, 13, divided by 5. So, 1 woman and 1 man can do this work in 6 days. in 6 days. Two position of a dice are shown below, which number will appear on the face opposite of 1. So, 6 is the face opposite to 1. Hence, the answer is 6. 6 is the face opposite to 1. Hence, the answer is 6. 6. Next, the length of and breadth of a rectangle are in the ratio of phi ratio 3. The parameter of the rectangle is 112, 112 cm. It means 2 into L plus B is equal to 112. L plus B is equal to 112 divided by 2. So, we can find the L plus B is 56. 6. So, we can find the L plus B is equal to 56. The value of 8 unit is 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 56. 57. Аne 7, 31, 21. Number 28, 7,31. The height of the rectangle is 35. The length of rectangle is 35 and breadth of rectangle is 21. So, we can find the area of rectangle L into B. Tha35 into 21 . तो पांत्रिष गुण्या एक्विष, पांत्रिष दू शित्यर, साच्छो, पांत्रिष एका पांत्रिष, तो मित्र जवाब आउशे, 735, 735, 735. Which number will replace the question mark in the following series? Mitrawaya difference of this two number is 1, here is 4, here is 9. So, we can see the difference of two number, conjugative two number is perfect square, 1, 4, 9. So, next number is 16, hence the answer is 15 plus 16, so it is 31, hence the answer is 31. Purnavarga Sankhya Tafavatma, all the surfaces of a cube of a 5 centimeter side are painted with blue color and then it is cut into smaller cubes. एक मोटा घन के जनी लंबाई 5 centimeter से नेमा थी ना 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 एक centimeter ना घन करवामा आवे छे. Then how many smaller cubes are there having three surfaces painted with the blue color? Always keep in your mind, remind that three surface painted, answer is 8. हमेशा मित्रोग लंगन मा अप्वाद शिवाई मा कोई पंड जिग्याए तमने त्राण सर्फेज, त्राण सपाटी रंगवाले पूछाए, तो जवाब आवशे 8. Next, and the last question of this paper, what is the area of a circle which is circumscribing a square having perimeter 28 centimeter? एक चौरस से, जैनि परिमिती 28 centimeter से, लेकर 4L बराबर 28, तो L बराबर 7, तो हैं यां साथ, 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 उन्हें साथ, तो आव वर्तुलनी फर्ते, आव वर्तुलनी फर्ते एक वर्तुल से, और आ वर्तुलनी क्षेत्रफल शोद्वानू से, तो मित्रों यां जें उन्हें लाइन दोरिश, ए वर्तुलनों व्यास थाशे, 44 नी फर्ते वर्तुल परिक्रमा करतु होई त्यारे, त्यारे वर्तुलनों व्यास बराबर 44 नों विकर्णों थाए, 44 नों विकर्णों थाए, तो विकर्णानू माप शूं थाए, तो के विकर्णा बराबर, रुट्टू गुण्या एल थाए, तो विकर्णा बराबर, रुट्टू गुण्या साथ, एड़ले के साथ रुट्टू, विकर्णा आवशे, तो विकर्णानू माप साथ दो प्रिश्या केतली ठाशे साथ रूट्टू ना शेदमा टो अब यह एटली ऑंरूट्टू घुना रूट्ट्टू लखी शुकू तो क्या रूट्टू रूट्टू गया झा तो साथ ना शेदमा रूट्टू अर्यख़ the area of a circle is pi r square pi is equal to 20 by 7 20 by 7 into 7 by root 2 into 7 by root 2 7 7 root 2 गुन्या root 2 एटले 2 था है 2 गुन्या एग्यार एग्यार गुन्या 7 एटले 17 cm2 the area of a circle is 77 cm2 cm2 तो मित्रों आपड़े हाइकोट डिवाइसोनू पेपर स्वालूशन गनितना प्रश्ण रिजदिंग प्रश्णनू स्वालूशन पूर्ण करिये शिये नवा लेक्चर चाथे अनुकोड़ताय जल्दी मलश्यू वंदे मातरम जय हिन